आपका स्वागत है चलिए आज बनाते हैं एक करी इसके लिए हमने लिए हैं दो बलेगी अंडे दो आलू है और मसाले के लिए हमें चाहिए प्याज लैसुन अज्रत हल्दी पाउडर मिर्च पाउडर और धनिय पाउडर इन जब को हम पीस कर एक महीं पेस्ट तज्यार कर ल कि यह लंगा लाईची में प्याज इस दूंची मातज लेंगे तो चलिए पहले प्याज कम हमं़ी से तग्या कर लेते हैं और साथ मैं ह انकों फ्राइ भी कर लेते हैं सर्स्णों का तिल गर्म हो गया है और हुमिटूश में डालेंगे थोड़ीस हल्दी हल्दी के बाद हमें लागजब सब्सक्राइब करेंगे पर चास में पूरी दी लाग दो चीजित में डाल लेंगे अच्छा कलरा दाने तक हमेने तलके निकाल लेंगे यह देखे एवच्छ सफाई हो गए है अज़ो निकाल लेंगे और इसी तेल में डाल कर हम आलु को भी प्रैस कलेंगे आज टेल दो आलुप醒 कि आई जीओ निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे खड़ी गरम मसाले गड़े जरह मसालों के चतक जाने के बाद हमें इसमें अपना मसाला भी जाल देंगे के उसके रखता है लगा देने तो यह लूपा नहीं आता है तो इस दिर बात बाकी मसाला भी हमें लगा देंगे अब मसाले में हम साधन सा नमक डाल देंगे साथ में कसूरी मेथी, कसूरी मेथी को हाथ से थोड़ा से ज़र ज़रा देना है ताकि अच्छे उसकी महक आ जाती है, साथ में डालेंगे सब्जी मसाला और कास्मीरी लाग मर्च कास्मीरी लाग मर्च से सब्जी में कलर अच्छा आ जाएगा और इस सब को हम अच्छे से मिला देंगे, और अब मसाले को ते Er frame च्छोडने तर्व अच्छे से भून लेदें मसाले में हमालू भी डाल देंगे तो हमने तलखे रखे थे इने भी हमें बसाले के साथ अच्छे से भून देना है आइधिये मसाले अच्छा से बिन गया है तील शोड़ यसमें डालें थोड़ी से जन्हीं करती है और इसको मिला देए और साथ में हम डालेंगे पानी ग्रेवी अपने हसाफ से रखिए जैसी आपके ही हो इसमें ग्राड़ी ग्रेवी ही अथि लगती है एक सब मिला कि सब को पानी पाकने के लिए हम दखना कर रख देंगे कर ग पानी अच्छ सब यूदधर लगा कर इसे पाकने के लिए रख देंगे यह देखिए पानी भी इच्छी सपक्या है अब हम इसमें एक डाल देंगे डाल की दो मिनट इने में पखा लेना है उसके बाद हम गैस बंद कर लेंगे अब ड़क कर लगाते हूं ड़क देंगे एक डो मिनट के लिए इनको यह देखिए हमारी एक करीबन के बिलकुल तेग्यार हो गई है यदे आको हमारी रस्पी पसंदाई हूं तो लाइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें थेंक यू